Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, सबसे पहले तो neet 21 देने वाले सभी एस्पिरेंट को एडवांस में बधाई देता हूं और ईश्वर से आपके लिए प्रार्थना करता हूं कि आपका neet 21 का एग्जाम बहुत ही अच्छा हो और आपको एक अच्छा स्कोर मिले। इस वीडियो में आपको बहुत कुछ ज़रूरी जनरल बातें बता रहा हूं जिसमें आपको अच्छा स्कोर करने में हेल्प मिलेगी। सबसे पहले संभव हो तो एग्ज़ाम सेंटर पर एंटर करने से पहले एक कप कॉफ़ी पी लें, जिससे आप तीन चार आवर्स के लिए फ्रेश रहेंगे। दूसरा मेन पॉइंट ये है कि एग्ज़ाम सेंटर पर आप थ्री आवर्स पहले तो अवश्य ही पहुँचें। कुछ परिस्थितियों में आप लेट हो जाते हैं, वो बात अलग है, मगर ये ध्यान रखें कि one and thirty O clock के बाद आपको गेट में एंट्री नहीं मिलेगी। 2019 में मेरे साथ ऐसे ही एक घटना घटित हुई थी, इसके बारे में मैं आपको बताता हूँ। मेरे बेटे का एग्ज़ाम सेंटर जयपुर था। हम मैप के अकॉर्डिंग सेंटर पर 12 बजे पहुँच चुके थे। जब हमने सेंटर पर रोल नंबर चेक किया तो पता चला कि इसी नाम से इसकी एक यूनिट और है जो यहाँ से 10 किलोमीटर दूर है और वहाँ पर हमारा सेंटर है। हालांकि यूनिट टू का एड्रेस बाकायदा एडमिट कार्ड पर लिखा था, मगर हम मैप के अकॉर्डिंग चले तो मैप में जो सबसे पहले स्कूल आती है सेम नाम से वही शो होती है, तो हम स्कूल के नाम को ही लेकर चल रहे थे। ऐसा पहुँचते देखते हम साढ़े बारह बजे वहाँ उसी सेंटर यूनिट वन में ही हमें बच चुके थे और हमारे पास वन आवर्स का समय शेष बचा था दूसरे सेंटर पर पहुँचने के लिए। तो दूसरे दिन इलेक्शन थे, इस कारण ट्रैफिक बहुत था, हर जगह जाम था। हमारा सेंटर मेन रोड से दो किलोमीटर हटकर था और जब हम मेन रोड के उस चौराहे पर पहुँचे जहाँ से हमारा दो किलोमीटर दूर एग्ज़ाम सेंटर था, तो हमारे पास सिर्फ टेन मिनट्स का समय था, यानी कि हमें वहाँ पर ही एक बजकर बीस मिनट हो चुके थे। मैंने वहाँ पर अपनी गाड़ी पार्क की और वहाँ एक लोकल टैक्सी खड़ी थी, उसको हमने रिक्वेस्ट करके एक हज़ार रुपये तक देने की बात कही तो वो तैयार हो गया और उसने हमारे को सेंटर पर पहुंचा दिया। लेकिन इसमें लास्ट बच्चा हमारा था, यानी कि एक बज के तीस मिनट पर हम सेंटर पर पहुंचे थे, उसके बाद गेट क्लोज हो गया था। हालांकि उस टैक्सी वाले ने हमारे से पाँच सौ रुपये ही लिए, ये उसकी दरिया दिली थी और वो हमारे लिए फरिश्ता ही था। मैंने उस दिन कम से कम दस बारह बच्चों को एग्ज़ाम छूटते देखा था, जो इस सेंटर के थे वहाँ पर उनको जाना था या उस सेंटर के इस सेंटर पर आना था। हालांकि एनटीए ने एड्रेस में बिल्कुल मेंशन कर रखा था, दोनों स्कूल का नाम सेम था, यूनिट वन और यूनिट टू, लेकिन एड्रेस अलग-अलग अच्छी तरह से समझा रखा था। लेकिन ये प्रॉब्लम आ रही थी एक ही नाम से दो स्कूल होने से और मैप में सर्च करने से। तो इन सब बातों को ध्यान में रखते हुए आपको एग्ज़ाम सेंटर पर जल्दी पहुंचना है ताकि आप हर एक परिस्थिति का सामना कर सकें। ऐसा ना हो कि आप लेट पहुंचें या फिर आपका सेंटर दूसरी जगह हो। तो इन सब बातों को ध्यान रखते हुए आप ट्रांसपोर्ट उसी के अकॉर्डिंग प्लान करें। आपका स्कूल की दूरी आपके होम से कितनी है, कैसे आपको वहाँ तक पहुँचना है और एडवांस में पहुँचना है। तीसरी बात यह है कि अभी काफ़ी स्टूडेंट अभी भी इस कन्फ्यूज़न में हैं कि ड्रेस क्या पहन कर जाना है, क्या सामान लेके जाना है। तो मैं आपको बता दूं कि आपने फुल स्लीव शर्ट या टी शर्ट लाइट क्लोथ नहीं पहनना है, शूज़ अलाउ नहीं है। इसके अलावा कोई भी ऑर्नामेंट्स नहीं पहनना है और कुछ भी सामान नहीं लेकर जाना है। रफ वर्क के लिए आपको क्वेश्चन पेपर के बैक साइड में लास्ट पेज पर स्पेस मिलेगा, उसी में आपको रफ वर्क करना है, पेन वहाँ पर मिलेगा, मास्क पहन कर जाना है। ग्लव्स के बारे में बता दूं कि अगर आप पहनना चाहें तो पहन के जा सकते हैं। दस रुपये का एक डिस्पोजल ग्लव्स आते हैं, वो आप ले जा सकते हैं। वैसे ग्लव्स वहाँ पर भी मिलेंगे, आप दस रुपये के डिस्पोजल ग्लव्स भी अपने साथ लेकर जा सकते हैं। अगर आपको ऐसा लग रहा है कि क्या पता हमें ग्लव्स के बगैर एंट्री मिलेगी या नहीं मिलेगी, तो डरने की कोई बात नहीं है। आप दस रुपये का डिस्पोजल ग्लव्स अपने साथ में लेकर जाएं। अपने सामान को अगर आपके साथ पेरेंट्स हैं तो उनको दे दें, अगर पेरेंट्स नहीं जा रहे, आप सिंगल जा रहे हैं तो उसको कहीं दुकान वगैरह पर, जैसे आपके पास मोबाइल है और कुछ है तो दुकान पर रखने की अरेंजमेंट आप खुद कर लें उससे पहले एग्ज़ाम सेंटर पर पहुंच करके। एक बार हम ये समराइज़ कर लेते हैं कि हमें कौन-कौन से आइटम लेकर जाने हैं। तो आप पर्सनल जो आपकी ट्रांसपेरेंट वाटर बॉटल है, आप पानी पीना चाहते हैं तो वाटर बॉटल ले जा सकते हैं, लेकिन वो ट्रांसपेरेंट होनी चाहिए। इसके अलावा आपको एक पासपोर्ट साइज़ का फोटोग्राफ लेकर जाना है जो वहाँ पर अटेंडेंट सीट पर चिपकाना है। तो दो आइटम तो आप ये ले जा सकते हैं। इसके बाद में पर्सनल हैंड सैनिटाइज़र की 50 एम एल की आपको बोतल लेके जानी है। इसके बाद में एडमिट कार्ड लेके जाना है जिसमें दो पेज होंगे। एक तो फर्स्ट होगा जिसपे सेल्फ डिक्लेरेशन या अंडरटेकिंग होगा, आपकी डिटेल्स होगी, उसमें टेस्ट सेंटर की डिटेल्स होगी, और दूसरा वो होगा जिसपे पोस्ट कार्ड साइज़ का फोटोग्राफ लगा हुआ है, तो वो आपको लेके जाना है पेज टू। ये एनटीए की वेबसाइट से अभी का जो बाद में इन्होंने स्पेस दे के एडमिट कार्ड अपलोड किया था वो आपने डाउनलोड करके लेकर जाना है ए फोर साइज़ के पेपर पर। अभी काफ़ी स्टूडेंट का ये कमेंट्स भी आता है कि ये ब्लैक एंड वाइट हो सकता है या कलर, तो इसमें आप ब्लैक एंड वाइट भी ले जा सकते हैं, कलर भी ले जा सकते हैं, ऐसा कोई इसमें इश्यू नहीं है।
इसके बाद में जो नेक्स्ट हम करते हैं तो आपको एक ओरिजिनल आईडी प्रूफ लेके जाना है। ओरिजिनल आईडी प्रूफ में आपका आधार कार्ड हो गया, ट्वेल्थ की जो आपका एडमिट कार्ड है जिसमें फ़ोटो लगा हुआ है वो हो गया, इसके बाद में वोटर आईडी कार्ड हो गया, राशन कार्ड हो गया, बैंक की पासबुक होगी जिस पे फ़ोटो लगी हुई हो। तो इनमें से आप एक कोई ओरिजिनल आईडी कार्ड लेकर आपको जाना है। इसके बाद में अगर आप पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट हैं तो आपको पीडब्ल्यूडी का सर्टिफिकेट लेके जाना है। अगर आपने स्क्राइब ले रखा है तो उसका भी आपने फ़ोटो लेके जाना है और इसके अलावा उसका फ़ोटो आईडी लेके जाना है और उसका एक अंडरटेकिंग भी लेके जाना है हाथ से लिखा हुआ। वो पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट के लिए जिन्होंने स्क्राइब अवेल किया है उनके लिए है ये। इसके बाद में आपको इसके अलावा कुछ भी नहीं लेके जाना है। बाकी आपको सेंटर पर पेन और ये आपको सुविधाएं मिल जाएगी फ़ोटो पेस्ट करने वगैरह की, जिसमें जो पोस्ट कार्ड साइज़ का फ़ोटो है वो घर से ही पेस्ट करके ले जाएं, पासपोर्ट साइज़ का फ़ोटो भी घर से पेस्ट करके ले जाएं, पेरेंट्स के सिग्नेचर करवा लें, अगर पेरेंट्स नहीं है तो किसी गार्जियन के आप सिग्नेचर करवा के ले जा सकते हैं। तो ये आइटम थे जो आपको ले जाना है। बाकी आपने पहले भी एग्ज़ाम दे रखी है, ऐसी कोई डरने वाली बात नहीं है, पहले भी आपने एग्ज़ाम दी हुई है तो आप जिस प्रकार से पहले फॉलो किया था उसी प्रकार से आप कर सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट यह है कि जो अभी रूमर चल रही है neet 21 paper leak की, तो इस तरफ आपको बिल्कुल भी ध्यान नहीं देना है। ये हर साल एग्ज़ाम से पहले फैलती रहती है। एग्ज़ाम में क्या होगा कैसा होगा ये सोचकर आपको डरना नहीं है बिल्कुल भी। आपने अपने इस साल जो मेहनत की है बस इसी मेहनत को इस थ्री आवर्स में आपने बाहर निकालना है, बेफिक्र होके एग्ज़ाम देना है। आपके मन में डर रहता है कि कैसा पेपर आएगा, क्या मैं हल कर पाऊँगा या नहीं कर पाऊँगा, क्या कोई ऐसी कोई प्रॉब्लम तो नहीं आ जाएगी, तो ये एक अनवांटेड आपके दिमाग में जो फियर बैठा है वो आपको निकाल देना है। ऐसा कुछ नहीं है, पेपर वही आएगा जो आपने पहले हल कर रखा है एग्ज़ाम में, जो पहले आप टेस्ट जिसकी प्रैक्टिस कर चुके हैं वैसा ही पेपर आएगा, तो आपको इसमें डरने की कोई बात नहीं है। तो वीडियो के अंत में आपका ज़्यादा समय न लेते हुए बस यही बताना चाहूँगा कि बेफिक्र होकर, टेंशन फ्री होकर एग्ज़ाम दें। बाकी ए, मैं सोचता हूँ कि जो बच्चा मेहनत जिसने की है उस वो अवश्य ही सफल करेगा और ईश्वर उसका अवश्य ही साथ देगा। इसी आशा और विश्वास के साथ मैं ईश्वर से कामना करता हूं कि आपका अच्छा पेपर हो। तो best of luck, God bless to you. इसी के साथ फिर आपसे मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, धन्यवाद, बेस्ट ऑफ लक।